कुण शिप पर ड्रग्स पार्टी करने के आरोप में फसे आरन खान के पिता शारो खान को बड़ा जटका लगा है बॉलिवूड अभी नेता शारो खान देश की सबसे मुल्लेवान शिक्ष्य प्रद्योगी की कमपनी बायजूस के ब्रांट अम्बेस्टर है अब उनकी बेटे आरन खान के नियाए खिरासत में जाने के बाद बायजूस ने शारो खान के सबी विग्यापनों को रोक दिया है अगरिम बुकिंग के बावजूस ने उनके सबी विग्यापनों को बंद कर दिया है बायजूस किंग खान की सबसे बड़ी स्पॉंसर्शिप डीलर्स में से एक था बता दे इसके लावब है LG, दुबाई, टूरिजम और रिलाइंज जीयो जैसी कई कमपनियों के लिए भी चेहरा है बता दे कि बायजूस ब्रांड को एड रॉस करने के लिए शारोख खान को सलाना तीन से चार करोड रुपे का भुकतान कर दी है अब हिनेता 2017 से इस कमपनी के ब्रांड अमबेस्टर हैं लोग बायजूस पर सवाल उठाने लगे थे बता दे कि शारोख खान को अपना ब्रांड अमबेस्टर बना कर कमपनी क्या संदेश देना चाहती है सब्ता बायजूस ने 30 करोड डॉलर की बड़ी फंडिंग जुटाई थी इसके बाद जबकी साल की शुरुआत पिछले फंडिंग राउंड के बाद बायजूस की वैल्यू 1.6.5 अरब डॉलर थी अपनी बेटे को इस हालत में देखकर बॉलवट अबिनीता शारोख खान और पतनी गौरी खान काफी परशान है दोनों अपनी बेटे को जमाना दिलाने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं लेकिन लाख कोशिश के बाद भी आरन खान को बेल नहीं मिल सकी आरन खान और अन्य आरोपियों को ओधर जेल में 3-5 दिनों के लिए कौरंटाइन सेल में रखा जाएगा हलाकि इनकी करोना जांच में रिपोर्ट नेगिटिव आई है लेकिन जब भी कोई नया आरोपियों जेल में आता है तो उसे कुछ जिनों तक इस कौरंटाइन सेल में रखा जाता है ब्यूरो रिपोर्ट डड़ाली डिटे नियूस